डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, चर्चा में क्यों है Markhor. हाल ही में उत्तरी कश्मीर के बारामुल्ला जिले के बोनियार के नूरखा गांव में सर्पिल सींगों वाला जंगली बकरा Markhor दुर्लभ रूप में देखा गया। बता दें कि काजीनाग राष्ट्रीय उद्यान और नियंत्रण रेखा के करीब स्थित यह गांव इस प्रजाति के प्राकृतिक आवास का हिस्सा है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें, Drishti ias मुखर्जी नगर की सभी क्लासेस अब आ गई हैं नोएडा में। हिंदी माध्यम में आईएएस जीएस फाउंडेशन कोर्स के ऑफलाइन बैच में एडमिशन आरंभ हो चुका है और अंग्रेजी माध्यम का बैच 12 दिसंबर शाम 6 बजे से शुरू होगा। हमारा पता है सी एक सौ इकहत्तर बटे दो, ब्लॉक ए, सेक्टर पंद्रह, नोएडा, सेक्टर पंद्रह नोएडा मेट्रो स्टेशन के पास। लोकेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें। अधिक जानकारी के लिए नौ तीन एक एक चार शून्य छः चार चार शून्य नंबर पर कॉल करें। अगर आप हमारे काउंसलर से कॉल बैक चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए फॉर्म को भरें। आइए अब बात करते हैं Markhor के बारे में। ये बोविडे परिवार आर्टियोडैक्टाइला ऑनर्डर का एक बड़ा जंगली बकरा है, जो पहले कश्मीर और तुर्किस्तान से लेकर अफगानिस्तान तक के पहाड़ों में पाया जाता था। यह अपने मोटे फर, लहराती दाढ़ी और कॉर्कस्क्रू सींगों के लिए जाना जाता है। यह एक दिनचर प्राणी है और मुख्यतः सुबह और शाम के समय सक्रिय रहता है। गौरतलब है कि Markhor पाकिस्तान का राष्ट्रीय पशु है, जहां इसे स्क्रू हॉर्न या स्क्रू हॉर्न बकरी के नाम से भी जाना जाता है। यह पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और ताजिकिस्तान के नम से लेकर अर्धशुष्क पर्वतीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। बता दें कि जम्मू और कश्मीर में इसकी आबादी शोपियां, बनिहाल दर्रा, शम्सबारी, काजिनागुरी और पुंछ में पीर पंजाल रेंज जैसे क्षेत्रों में केंद्रित है। आइए जानते हैं इसके संरक्षण की स्थिति। iucn संकटग्रस्त, निकट संकटग्रस्त। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर अनुसूची एक, cites परिशिष्ट एक। अब जानते हैं cites के बारे में। पूरा नाम convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. ये सरकारों के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है। इसका उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि जंगली जानवरों और पौधों के नमूनों में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से प्रजातियों के अस्तित्व को खतरा न हो। चलिए नोट कर लेते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। Markhor के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, यह बोविडे परिवार आर्टियोडैक्टाइला ऑनर्डर का एक बड़ा जंगली बकरा है। दूसरा कथन है, यह पाकिस्तान का राष्ट्रीय पशु है, जहां इसे स्क्रू हॉर्न या स्क्रू हॉर्न बकरी के नाम से भी जाना जाता है।
उपर्युक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? आपके विकल्प हैं ए केवल एक, बी केवल दो, सी डॉट एक और दो दोनों, डी डॉट एन तो एक और न ही दो। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।